सुर्संड पर्खंड के रधार पंचायत की रिम जिम लड़की को जो मुखिया की प्रेमिका कही जा रही है उसको गोली लगा और फिलाल ओ डॉक्टर बरून कुमार की यहां पे है उसकी क्या इस्थिती है और किस कंडिशन में थी डॉक्टर सहाब से जानते हैं अब किस कंडिशन में आई थी अब किस कंडिशन में मरीज रात को दो वजए आई थी और उसके पेट में नाभी के पास में गोली लगा हुआ था मरीज का सारे इन्वेस्टिकेशन में के बाद ऑप्रेशन किया गया इसे वे की मरीज की छोटी आते और बारी आथा एक परिशानी नहीं है और हमें लग रहा है कि मरीज आक से 10 दिन में इस धिशार्ज भी हो जाएगी तो जहां मारने के नियत से मारने के लिए है अगर धंकाने के नियता तो पहर यहात में मारा जिस कंडिशन मर लगा था अगर थोड़ी दीर नहीं आता तो सॉय दो मर सकती था मरीज का पल्स और बीपी नहीं था जब हम लोग ने फ्लूइट सप्लिमेंटेशन किया और ब्लेट ट्रांस्वूजन किया तब बीपी आया और पेट के अंदर लगए एक लिटर के आसपास ब्लेट निकला था अभी फिलाल ठीक है अभी मरीज खत्रे से बाहर है अभी आई सिउ में ही है यह तो कहाना मुश्किल है कि पिस्टल का है चली जनरली पिस्टल का ही गोली है लेकिन अभे चलाया कैसे है कट्टा से चलाया यह पिस्टल से चलाया यह तो कहना मुश्किल है आप तो लगतार आप जांच के बाद ही पता चलेगी कि कैसे क्या हुआ है क्या सिच्विशन था हमने जो पैलेट से उसको निकालना है निकाल करके हमने आयो को हैंड़ोबर कर दिया दूरी से मारा गया होगा या निस्दिक से बिल्कुल पास से मारा गया है क्या नाम हुआ रिंजिम कुमारे क्या हुआ था उस दिन आपके साथ उसे रात को पानी पीने के लिए उतरे थे ना बेटपे से तो देखें दो को या आदमी आ गया था रूम में उनको नहीं जान दे था वह गोली चला दिया क्या कहके गोली चलाएं किसी के बारे पूछ रहा था वो लोग सब कह रहा है कि मुख्या जी को बुलाने के लिए आपको बुला आप गोली नहीं बुलाएंगे इसलिए आपको बुली मार दिया पूछ रहा तो कहां पर है कहां पर मिलेंगे कवाएंगे बोले हम नहीं जानते हैं तो गोली चला उसको कैसी पता था कि मुख्या जी को आप जानते हैं हमें नहीं पता आपको जब गोली मारा गया तापके घर के लोग कहां थे ममी लोग नहीं यह आप है ममी नहीं कुन कुन था घर में हम अकेले थे हैं कितना गोली लगा एक गोली लगा ओ लोग कैसा दिखता था पतला को लरका था उदना दियांचे नहीं देख पार माता कुम्राता को बंदो क्या था ता तो तो दीख नहीं पार उसका मौ पंदा हुआ था पतला पतला लरका था